आपने कई लोगों को पशो और जानवरों के लावा पक्षियों की आवास निकालते हुए सुना होगा उसे बात्रीत करते हुए सुना होगा जिखा मुरादाबाद का एक शक्स ऐसा है जो कि कउओं की तरह आवास निकालता है आसमान में उठते हुए कउओं से बात्रीत भी क ये है मुरादाबाद का क्रोमै मुरादाबाद में एक व्यक्ति ऐसा है जो मूँ से कववे की आवाज निकाल कर कववों को बुलाता है उसकी एक आवाज सुनकर आसमान में सैकडों कोवे मंडराने लगते हैं और तलाश करते हैं उस साथी की जिसने उन्हें बुलाया मुरादाबाद के बंगला गाउं के रहने वाले अंचुल चोहान पेशे से फुटाग्रफर हैं लेकिन कुद्रत ने इन्हें एक अनोखा हुनर दिया है वो अपने मूँ से कवे की आवाज निकालते हैं जब ये जनाब कवे की आवाज निकालते हैं तो इनकी आवाज सुनकर कवे अपने पंक फैलाते हुए खुले आसमान में घटा हो जाते हैं ये नजारा देख और अंशुल की आवाज सुनकर लगता है जैसे कववे भी आवाज लगा कर अंशुल को पुकार रहे हुई चली खुद अंशुल से ही जानते हैं कि आखिर उनको अपने इस हुनर के बारे में कब पता चला और कहां से इसकी शुरुवात हुई अंशुल का खुले आस्मान में उड़ते पक्षियों से बात करने का हुनर सचमुच भगवान का तौफ़ा है जो हर किसी के पास नहीं होता खबरे अभी तक के लिए मुरादाबाद से वाजित अली की रिपोर जो हर किसी के बात करने का तौफ़ा है जो हर्ली की रिपोर